जय श्री कृष्णा दोस्तों, shristi Gyan astrology चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज का जो विषय है वो हमारे धर्म कर्म से संबंधित है। अधिकतर लोग कुत्ते को रोटी देते हैं, गाय को रोटी हरा चारा खिलाते हैं, मछलियों को दाना डालते हैं, कबूतर है, तोते हैं, चिड़िया है, इनको दाना डालते हैं, कोए को रोटी देते हैं। तो ये जो कर्म किए जाते हैं, किस उद्देश्य से किए जाते हैं, उसका बहुत बड़ा रोल होता है। मान लीजिए आप साधारण धर्म करना चाह रहे हैं, धर्म की इच्छा से, आपके मन की इच्छा से देते हैं तो पुण्य मिलता है। लेकिन आप मान लीजिए कोई आपकी इच्छा है या धन की अभिलाषा से या क्रूर ग्रह की महादशा अंतर्दशा से बचने के लिए आप यदि ऐसा करते हैं तो इनका समय होता है देने का कि इनको कब दिया जाए ताकि हमको पूर्ण फल मिले। बाकी यदि आप ऐसे ही अपनी रुचि से इनको देना चाहते हैं तो आप कभी भी दे सकते हैं, लेकिन एक समय अगर आप बांधते हैं या एक समय होता है इनको देने का, उस समय पर देते हैं तो यथार्थ और सही फल आपको शीघ्र मिलता है। मान लीजिए आप कुत्ते को रोटी देते हैं तो कुत्ते को जो रोटी देते हैं आप, उसका समय होता है सुबह। गाय को, कुत्ते को, कौवे को, कौवे को आप बारह बजे के बाद भी रोटी दे सकते हैं। लेकिन जिसको भी मान लीजिए क्रूर ग्रह की दशा चल रही है, जैसे राहु, केतु, मंगल, शनि, तो इन ग्रहों से बचने के लिए आपको कुत्ते को रोटी सुबह पहले ही दे देनी चाहिए। आप मान लीजिए ऑफिस के लिए निकल रहे हैं तो देते हुए जाइए, और देते समय आपको अपनी समस्त चिंताओं को, परेशानियों को ध्यान में रखते हुए, ध्यान करते हुए कि वो परेशानियां दूर हो रही है, फिर आप कुत्ते को वो रोटी ज़रूर दीजिए। प्रातः अगर आप रोटी देते हैं तो जो भी आपकी समस्याएं अड़चन आती हैं, ग्रह क्लेश वगैरह आदि, लड़ाई झगड़ा जो भी है, वो उसमें आपको सफलता मिलती है और मानसिक शांति प्राप्त होती है।
ये तो था कुत्ते के लिए। और गाय, गाय हम सभी जानते हैं, प्राचीन परंपराओं से हम गाय को रोटी, हरा चारा डालते आए हैं। गाय की महिमा तो हमारे वेदों में, शास्त्रों में लिखी हुई है। गाय को हरा चारा खिलाने से देवता, पितर, भगवान सब प्रसन्न हो जाते हैं। गाय को खिलाने का मंत्र है, यदि आप हर गाय को हरा चारा खिलाते हैं, गुड़ रोटी खिलाते हैं, तो मंत्र है ओम सुरभ्यै नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए आप गाय को रोटी, हरा चारा अवश्य खिलाएं। इसके बाद गाय को आप रोटी सुबह जब आपका नाश्ता बनता है तभी आप खिलाएं, बहुत शुभ होता है। इसके अलावा गाय को आप दो टाइम अर्थात सुबह और शाम दोनों समय खिला सकते हैं। सुबह रोटी, शाम को चारा खिला सकते हैं। काफ़ी अच्छी आपके काम धंधे में आपको संतान से सुख प्राप्त होने लग जाएगा। ये है गाय को खिलाने का समय। कौवे को यदि समय नहीं है तो सुबह खिलाकर जाएं या फिर बारह बजे के बाद मध्याह्न में कौवे को खिलाने का अति उत्तम फल प्राप्त होता है। शनि, राहु और पितृ तीनों प्रसन्न होते हैं कौवे को रोटी खिलाने से। मछलियों को, कबूतरों को हरा चारा अर्थात हरा दाना, जो भी आप दाना डालना चाहें वो प्रातः सूर्योदय के समय आपको डालना चाहिए। इससे आपको जो रोजगार में कमी आ गई है, धन में बरकत नहीं हो रही है, काम धंधा ठप पड़ गया है, उसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। खासकर चिड़िया, कबूतर के लिए ज़रूर आप कीजिए। चींटियों को आटा कब डालना है, क्या मिलता है, वो मैं वीडियो डाल चुका हूँ। इस वीडियो में बस आपको मैंने बताया कुत्ते के लिए, गाय के लिए और कौवे के लिए, कबूतर के लिए आदि। तो आप भी यदि कर रहे हैं तो समय जान लीजिए और फिर आप कीजिएगा, आपको अतिशीघ्र लाभ होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, श्री राधे।